आप YouTube channel तो मात्र 10 सेकंड के अंदर बना सकते हैं। इसके लिए सिर्फ आपको एक जीमेल आईडी की ज़रूरत होगी, एक मोबाइल की ज़रूरत होगी और आपके मोबाइल में आपका इंटरनेट होना चाहिए। लेकिन एक YouTube channel बनाने में और सही से YouTube channel बनाने में बहुत फ़र्क होता है। जी हाँ दोस्तों, YouTube channel बनाना और सही से बनाना इसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। जैसा मैंने बताया, YouTube channel तो मात्र आप 10 सेकंड के अंदर बना सकते हैं, लेकिन अगर हमें YouTube channel पे ग्रो करना है, YouTube पे ग्रो करना है, तो उसके लिए हमें ये पता होना चाहिए कि हमें अपने YouTube channel में क्या-क्या सेटिंग्स करनी है, किस तरीके से सही वीडियो अपलोड करनी है ताकि हम YouTube पे ग्रो कर सकें। इसके लिए हमें अपने YouTube channel पे देखो लोगो लगाना पड़ता है, बैनर लगाना होता है, अपने YouTube channel पे हमें SEO करना होता है। अपने चैनल पे वीडियो को अपलोड करने से पहले हमें अपनी वीडियो को सही से एडिट करना पड़ता है। उसके बाद हम जब वीडियो को अपलोड करते हैं तो वीडियो को भी अपलोड करने का सही तरीका हमें पता होना चाहिए। उसके लिए हमें वीडियो में डिस्क्रिप्शन सही से डालना होता है, टैग सही से लगाने होते हैं, थंबनेल सही से लगाना होता है। अब ये सब आप कैसे करेंगे तो आज की वीडियो में मैं आपको ये सब कंप्लीट बताऊंगा, किस तरीके से आप अपना YouTube channel बना सकते हैं और उसमें आपको क्या-क्या सेटिंग्स करनी है जिससे आप YouTube पे जल्दी से ग्रो कर सकें और आपकी वीडियो आपको किस तरीके से एडिट करना है और उन्हें किस तरीके से आपको अपने चैनल पे अपलोड करना है और अपलोड करते वक्त आपको क्या-क्या उस पर सेटिंग्स करनी है ताकि आपका YouTube channel, आपकी YouTube video जल्दी से वायरल होना शुरू हो जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Bharat Veer, स्वागत है आपका मेरे चैनल YouTube Think पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, क्योंकि अक्सर मैं अपने चैनल पे ऐसी नॉलेज वाली वीडियो बनाता रहता हूं। तो सीखते हैं किस तरीके से हम अपना YouTube channel बना सकते हैं और हमें क्या-क्या सेटिंग्स उसमें करनी है जिससे हम YouTube पे जल्दी ग्रो कर सकें।
अब हम अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं।
दोस्तों
अब हमें अपना YouTube channel बनाने के लिए पहले एक जीमेल आईडी की ज़रूरत होगी। जीमेल आईडी वैसे तो सबके फ़ोन में एक ज़रूर लॉगिन होती है, लेकिन अगर आपको जीमेल आईडी बनाना नहीं आता है तो पहले हम जीमेल आईडी बनाना सीख लेते हैं। तो इसके लिए हम अपनी जीमेल ऐप पे आएंगे। अब हमारे सामने हमारे जो है जीमेल ऐप ओपन हो चुकी है। हमारे मोबाइल पे पहले से ही यहाँ पर जीमेल आईडी लॉगिन हुई हुई है, ठीक है। अब हमें नई जीमेल आईडी बनानी है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अपने इस लोगो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखो जितने भी आपके जीमेल अकाउंट यहाँ पर लॉगिन होंगे वो सब शो कर जाएंगे। उसके बाद देखो सबसे नीचे एक ऑप्शन है ऐड अनदर अकाउंट, हम ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। गूगल वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। अब देखो हमारे सामने यहाँ पर ऑप्शन आ गया है ईमेल और फ़ोन, लेकिन अभी हमें यहाँ पर अपनी एक नई जीमेल आईडी क्रिएट करनी है। तो क्रिएट करने के लिए नीचे ऑप्शन आ रहा है क्रिएट अकाउंट, हम क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ ऑप्शन है for myself to many my business, तो हम फॉर my self पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम अपना नाम लिखेंगे जिस नाम से भी आपको अपनी जीमेल आईडी बनानी है, ठीक है। मान लीजिए अभी मैं अपना यहाँ पर नाम लिख देता हूँ भारत वीर, और उसके बाद नीचे ऑप्शन है नेक्स्ट, हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन आ रहा है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे। अभी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। नीचे ऑप्शन है यहाँ पे जेंडर का, हम जेंडर पे क्लिक करेंगे और अपना जेंडर यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए हमारे सामने यहाँ पर क्रिएट ए जीमेल एड्रेस का ऑप्शन आ रहा है, यानी हमें अपना वो नाम यहाँ पे डालना है जिस नाम से हमें अपनी जीमेल आईडी बनानी है, यानी जो भी आपको जीमेल आईडी का नाम रखना है वो आपको यहाँ पे डालना है। तो अभी मैं यहाँ पर कुछ भी डाल देता हूँ, लेकिन जब आप अपनी जीमेल आईडी बनाएं तो जो भी आप अपनी जीमेल आईडी का नाम रखना चाहते हैं, जो यूजर नेम रखना चाहते हैं वो सही से आप रखें। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल डाल देता हूँ, अभी मान लीजिए मैं अपना नाम डाल देता हूँ और इसके साथ मैं यहाँ पर कुछ नंबर डाल देता हूँ। मान लीजिए मैं डाल देता हूँ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, आठ तक मैंने डाल दिया और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। अभी यहाँ पर दिखा रहा है this user name is taken, यानी ये भी किसी ने पहले से लिया हुआ है, तो मैं इसके साथ कुछ और वर्ड डाल देता हूँ। मान लीजिए इसे हटा करके मैं डाल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमें पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ रहा है। अब हमें अपनी जीमेल आईडी का पासवर्ड बनाना है, तो जो भी आपको पासवर्ड बनाना है वो पासवर्ड आप यहाँ पे डालें। तो अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ और यहाँ पर हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। अब हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। हम डायरेक्ट नीचे आ जाएंगे, स्किप पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ I agree पे क्लिक कर देंगे। अब हमारी यहाँ पर जीमेल आईडी जो है वो क्रिएट हो चुकी है, ठीक है। अब हमें अपना नया YouTube channel बनाना है, तो YouTube channel बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ से वापस आ जाते हैं और अब हम आएंगे YouTube app पे। अब हमारी यहाँ पे YouTube app open हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, देखो जहाँ पर ये आपको लोगो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हम लोगो पे क्लिक करेंगे। अब हमें अपना वह अकाउंट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, यानी जो जीमेल आईडी हमने अभी बनाई थी वो जीमेल आईडी हमें सेलेक्ट करनी है। तो उसे सेलेक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो जहाँ पर ये जेनू जीरो जीरो सेवन लिखा है उसके आगे ये निशान है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब देखो हमारे सामने यहाँ पर हमारे जितने भी अकाउंट यहाँ पर लॉगिन है वो सब यहाँ पर आ चुके हैं। अभी हमें अपनी वह आईडी यहाँ पे सेलेक्ट करनी है जो आईडी हमने अभी बनाई थी, यानी जो जीमेल आईडी हमने बनाई थी। तो हम थोड़ा नीचे आएंगे। अभी देखो हमने जो जीमेल आईडी बनाई थी वो सबसे नीचे यहाँ पे दिखाई दे रही है, हम इस पर क्लिक कर देंगे तो ये ईमेल आईडी अब हमारे अकाउंट में यहाँ पर लॉगिन हो जाएगी, यानी हमारा जो अकाउंट है अब वो इस आईडी से ओपन होगा। अब हमें अपना YouTube channel बनाना है, इसके लिए वापस हम यहाँ लोगो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखो ये ऑप्शन आ गया है your channel, हम your channel पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद अब देखो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है क्रिएट चैनल, ठीक है। अगर आप क्रिएट चैनल पे डायरेक्ट क्लिक कर देंगे तो आपका जो YouTube channel है, जो आपने अपनी जीमेल आईडी बनाते वक्त नाम दिया था वो उसी नाम से आपका YouTube channel बन जाएगा। अब आपको किसी और नाम से अपना YouTube channel बनाना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जहां पर देखो ये नेम वाला ऑप्शन आ रहा है उसके आगे पेंसिल का ऑप्शन है, पेंसिल पे क्लिक कर देंगे।
अब देखो यहाँ पर ये एडिट करने का ऑप्शन आ गया है। अब आपको जिस नाम से भी अपना YouTube channel बनाना है वो नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। तो मैं इसे यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पे कुछ भी नाम रख लेता हूँ। मान लीजिए मैं लिख लेता हूँ माई व्लॉग, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है सेव का, हम सेव पे क्लिक कर देंगे। तो अब हमारा जो यहाँ पर नाम है वो माई व्लॉग आ गया है। अब यहाँ पे हम क्रिएट चैनल पे क्लिक कर देंगे तो हमारा जो YouTube channel है माई व्लॉग के नाम से वो यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। देखो अब हमारा जो चैनल है वो माई व्लॉग के नाम से बन चुका है। अब हमें क्या करना है, ठीक है, अब हमें अपने YouTube channel में बहुत सारी सेटिंग्स करनी है, उस पर लोगो लगाना है, ठीक है, चैनल बैनर लगाना है, उसमें कीवर्ड्स वगैरह लगाने। तो इसके लिए अब हमें यहाँ से हट जाना है और अब हम आएंगे अपने गूगल क्रोम में। अब हम गूगल क्रोम पे आ चुके हैं। गूगल क्रोम पे आने के बाद हमें यहाँ पे यूट्यूब ओपन करना है, तो मैं यहाँ यूट्यूब पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए यूट्यूब ओपन होने के बाद हमें क्या करना है, देखो ये राइट हैंड साइड में जो लोगो दिखाई दे रहा है, हम लोगो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ ऑप्शन है स्विच अकाउंट, हम स्विच अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। तो अब हमारे सामने जितनी भी हमारे अकाउंट यहाँ लॉगिन है वो आ गए हैं। अब हमें अपना वह अकाउंट यहाँ पे सेलेक्ट करना है जो हमने अभी बनाया था। तो हम थोड़ा सा नीचे आएंगे और देखो नीचे दिखाई दे रहा है माई व्लॉग, जो हमने अभी अभी अपना नया YouTube channel बनाया था, तो हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। तो अब हमारा जो नया YouTube channel है वो यहाँ पर लॉगिन हो गया है। अब हमें क्या करना है, देखो ये तीन बिंदु वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हम तीन बिंदु पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन आ गया है, डेस्कटॉप साइट पे हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। कंप्यूटर की स्क्रीन पे इसलिए मैं लेके चल रहा हूँ क्योंकि कंप्यूटर पे आपको समझाना आसान रहेगा। बाकी सारे काम जो मैं कंप्यूटर पे करूँगा अब आप अपने मोबाइल पे ही सेम ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। अब हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब हमें अपने चैनल में बहुत सी जो सेटिंग्स करनी है उसके लिए हमें क्या करना है, पहले हम यहाँ पे अपने चैनल के लोगों पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पहला ऑप्शन है your channel, your channel पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ ऑप्शन है कस्टमाइज चैनल, कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारे सामने यहाँ कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आएंगे ब्रांडिंग वाले ऑप्शन में। ब्रांडिंग ऑप्शन में आने के बाद अब देखो यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, पिक्चर और उसके नीचे है बैनर इमेज। पिक्चर का मतलब है कि हम अपने YouTube channel पे यहाँ लोगो लगा सकते हैं। बैनर इमेज का मतलब है कि हम अपने चैनल पे जो बैनर है वो लगा सकते हैं, ठीक है। देखो जैसे कि यहाँ पर है, अगर हम जो भी पिक्चर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो लोगो के रूप में यहाँ शो करेगा और जो बैनर है वो यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। तो उसके लिए अब हमें क्या करना है, अब हमें अपने चैनल पे लोगो लगाना है, ठीक है। लोगो लगाने के लिए पहले आपके पास लोगो होना भी चाहिए। अब आप अपने YouTube channel के लिए लोगो कैसे बना सकते हैं तो उसके लिए भी मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ है, जिसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर मैं यहीं पे आपको बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो मैंने पहले से ही लोगो बना के रखा हुआ है, ठीक है। हमें उसे लगाने के लिए क्या करना है, यहाँ अपलोड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम अपलोड पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो कंप्यूटर की गैलरी है, आपके मोबाइल की गैलरी है, वो ओपन हो जाएगी और उसके बाद आप अपने लोगो को सेलेक्ट कर लेंगे।
अभी मैं यहाँ पर इस वाले लोगो को यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद देखो यहाँ डन का ऑप्शन है, डन पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, अब हमारा जो लोगो है वो यहाँ पर आ गया है। ठीक है, अब हमें बैनर लगाना है, तो बैनर लगाने के लिए भी आपके पास बैनर होना चाहिए। अब आपको बैनर बनाना नहीं आता है तो इसके बारे में भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, जिसे देख के आप अपने YouTube channel के लिए एक प्रोफेशनल यूट्यूब बैनर यानी YouTube channel आर्ट बना सकते हैं। ठीक है, तो मैंने पहले से ही बनाया हुआ है, तो उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देख के एक प्रोफेशनल यूट्यूब बैनर बना सकते हैं। ठीक है, अब बैनर लगाने के लिए मैं यहाँ अपलोड पे क्लिक करूँगा। उसके बाद फिर मेरे सामने कंप्यूटर की गैलरी ओपन हो जाएगी और मैं अपने बैनर को यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद ओपन पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर फिर डन पे क्लिक कर देता हूँ। अब हमारे YouTube channel का लोगो और YouTube channel का बैनर यहाँ पर आ गया है, लेकिन अभी हमारे चैनल पे ये अपडेट नहीं हुआ है। तो अपडेट करने के लिए हमें क्या करना है, पब्लिश पे हम क्लिक करेंगे। तो पब्लिश पे क्लिक करने के बाद हमारा जो ये यूट्यूब बैनर है और यूट्यूब लोगो है हमारे चैनल पे वो एक्टिव हो जाएगा, यानी कि दिखाई देना शुरू कर देगा। ठीक है, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी देखो यहाँ पे ये प्रोसेसिंग हो रही है। ठीक है, अब देखो प्रोसेसिंग हो गई है। अब देखो यहाँ पर अभी आपको ना तो वो लोगो दिखाई दे रहा है ना ही बैनर दिखाई दे रहा है। एक बार मैं इसे यहाँ से रिफ्रेश कर देता हूँ। ठीक है, देखो अब हमारे चैनल पे यहाँ लोगो भी आ गया है और बैनर भी आ गया है। ठीक है, अब उसके बाद हमें अपने चैनल पे आना है, यहाँ बेसिक इन्फो पे। बेसिक इन्फो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे चैनल का डिस्क्रिप्शन है, यानी आपको अपने चैनल के बारे में यहाँ पे बताना है कि आपका चैनल किस चीज़ के बारे में है, आप किस तरह की वीडियो बनाते हैं, तो आप जो चाहे अपनी मर्जी से लिख सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे लिख देता हूँ, welcome on my channel, please subscribe my channel. ठीक है, अब आपको इसमें जो भी अपने हिसाब से लिखना है आप लिख सकते हैं। आपका चैनल किस कैटेगरी का है, ठीक है जी, आपका व्लॉग का चैनल है तो आप व्लॉग के बारे में लिख सकते हैं कि आप अपने चैनल पे रोज़ एक वीडियो डालते हैं, हफ्ते में वीडियो डालते हैं, या फिर अपने हिसाब से आप जैसा लिखना चाहते हैं। तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पे समझाने के लिए बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपको अपने चैनल के बारे में लिखना होता है। ठीक है, अब आपने अपना चैनल का डिस्क्रिप्शन लिख लिया, उसके बाद वो आपको यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करना है। पब्लिश पे आप क्लिक कर देंगे तो आपका जो ये डिस्क्रिप्शन है आपके चैनल पे वो अपडेट हो जाएगा। उसके बाद हम थोड़ा नीचे आएंगे। ठीक है, यहाँ पर देखो ऑप्शन है ईमेल आईडी का, तो यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी दे सकते हैं। ठीक है, तो जो भी आपकी ईमेल आईडी है आप अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे लिखेंगे। मान लीजिए अभी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो मेरी ईमेल आईडी है, फिलहाल मैं आपको दिखाने के लिए वही लिख देता हूँ। अब इस ईमेल आईडी का आपको कहाँ फ़ायदा मिलेगा, मान लीजिए आपका चैनल ग्रो कर गया है, आपके चैनल पे व्यूज आने लगे, अगर आपके चैनल पे कोई प्रमोशन करना चाहता है तो वो आपसे आपकी ईमेल आईडी के थ्रू आपसे कांटेक्ट कर सकता है। ठीक है, ईमेल आईडी डालने के बाद आप यहाँ पब्लिश पे क्लिक कर देंगे तो आपकी जो ईमेल आईडी है वो अपडेट हो जाएगी। अब हमारी ये वाली सेटिंग तो यहाँ पर हो गई है, हमने अपने चैनल पे यहाँ लोगो लगा लिया है, ठीक है, बैनर लगा लिया है, डिस्क्रिप्शन लिख दिया है और अपनी ईमेल आईडी हमने यहाँ पर डाल दी है। ठीक है, अब आपको अपने चैनल पे कोई दूसरे सोशल मीडिया के लिंक्स डालने हैं तो आप वो भी डाल सकते हो। तो उसे डालने के लिए आपको क्या करना है, देखो ये लिंक्स वाला ऑप्शन है, आप ऐड लिंक पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है लिंक टाइटल, यानी लिंक टाइटल का मतलब यानी आप अपने जिस सोशल मीडिया अकाउंट को यहाँ पर ऐड करना चाह रहे हैं उसका टाइटल डालना है। मान लीजिए आपको इंस्टाग्राम का डालना है तो आप यहाँ इंस्टाग्राम लिखेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे है यूआरएल, यानी आपके जो अकाउंट का यूआरएल है वो आपको यहाँ पर लिखना है, पेस्ट करना है। तो मैं यहाँ पर एक बार पेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने पेस्ट करा, यहाँ पे पब्लिश का ऑप्शन आ गया। जैसे ही मैं पब्लिश पे क्लिक करूँगा तो मेरा जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है वो मेरे यूट्यूब पे यहाँ पर दिखाई देना शुरू करेगा। जब भी कोई व्यक्ति मेरे डिस्क्रिप्शन में आएगा और मेरे डिस्क्रिप्शन को देखेगा तो उसे मेरे इंस्टाग्राम का लिंक भी वहाँ पे दिखाई देगा। अब आपको कोई दूसरा सोशल मीडिया अकाउंट लिंक करना है तो उसके लिए आप ऐड लिंक का ऑप्शन आ रहा है, ऐड लिंक पे क्लिक करेंगे तो सेम वही, मान लीजिए जब आपको फेसबुक का करना है तो आप यहाँ फेसबुक लिखेंगे और उसका यहाँ पे यूआरएल पेस्ट कर देंगे, पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से आप मैक्सिमम पाँच सोशल मीडिया अकाउंट अपने YouTube channel के साथ लिंक कर सकते हो, ठीक है। अब हमारी ये वाली सेटिंग्स यहाँ पर हो गई हैं। अब उसके बाद हमें क्या करना है, देखो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है सेटिंग्स का, हम सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पहला ऑप्शन है यहाँ पे जनरल। जनरल में क्या है, देखो करेंसी, यानी आपको अपने YouTube channel पे जो करेंसी दिखाई दे रही है अभी वो है यूएस डॉलर में, यानी आपका चैनल अगर मोनेटाइज हो जाएगा, ठीक है, जब आपको करेंसी दिखाई देगी तो वो यूएस डॉलर में दिखाई देगी। अगर आप जैसे हम इंडिया से है, आपको इंडियन रुपीज करना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं। अब आपको इंडियन रुपीज यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, तो ये आ गया इंडियन रुपीज। जैसे ही आप इंडियन रुपीज को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ सेव का ऑप्शन आ जाएगा, आप सेव पे क्लिक कर देंगे तो आपकी जो अर्निंग होगी वो फिर रुपीज में दिखाई देगी। तो इसे आप यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दें। उसके बाद देखो नीचे ऑप्शन है जनरल का, हम जनरल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखो तीन ऑप्शन है, बेसिक इन्फो, एडवांस सेटिंग और फीचर एलिजिबिलिटी। तो पहले हम बेसिक इन्फो में आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ऑप्शन है कंट्री ऑफ रेजिडेंस, ठीक है। कंट्री ऑफ रेजिडेंस का मतलब है कि आप जो अपना YouTube channel आप बना रहे हैं, जो वीडियो वगैरह आप पब्लिश करते हैं तो वो कहाँ से करते हैं। तो, तो आप इंडिया से हैं तो आपको यहाँ इंडिया सेलेक्ट करना है। अगर आप अपनी कंट्री को सेलेक्ट नहीं करेंगे तो इससे यूट्यूब के एल्गोरिथम को पता ही नहीं चलेगा कि आपकी वीडियो किस ऑडियंस को दिखानी है। मान लीजिए आप इंडिया से हैं, अब इंडिया से ज़्यादातर वीडियो जो बनती है वो हिंदी में बनती है। अब आपने इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट नहीं करा, अपनी कंट्री सेलेक्ट नहीं करा, तो यूट्यूब के एल्गोरिथम को पता ही नहीं चलेगा। वो आपकी वीडियो को हो सकता है अंग्रेजी ऑडियंस के सामने भेज दे या फिर कोई फ्रेंच ऑडियंस के सामने भेज दे। तो जब उन लोगों को आपकी वीडियो की लैंग्वेज ही समझ में नहीं आएगी तो सिंपल सी बात है वो आपकी वीडियो को देखेंगे नहीं, तो ऐसे में आपकी वीडियो रैंक नहीं होगी। तो आपको ये सेलेक्ट करने के लिए ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और यहाँ पर इंडिया को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इंडिया सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है कीवर्ड का। अब कीवर्ड में क्या है, आपको अपने चैनल को सर्च में लाने के लिए यहाँ पे कीवर्ड डालने हैं। अब कीवर्ड क्या डालने हैं, पहले तो आप अपने YouTube channel का नाम लिखें। तो मैंने अभी चैनल का नाम रखा था माई व्लॉग, तो पहले मैं यहाँ माई व्लॉग लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ कोमा लगा देते हैं। जैसे हम कोमा लगाएंगे तो ये कीवर्ड यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है।
अब आपको जो कीवर्ड डालने हैं अपने चैनल की कैटेगरी के अनुसार डालने हैं, यानी आपका चैनल किस कैटेगरी का है। आपका कुकिंग का है तो कुकिंग से रिलेटेड आपको सर्चेबल कीवर्ड यहाँ डालने हैं, व्लॉग का है तो व्लॉग से रिलेटेड डालने हैं, टैग का है तो टैग से रिलेटेड डालने हैं। इसी तरीके से आपका चैनल जिस कैटेगरी का भी है तो उसी कैटेगरी से रिलेटेड सर्चेबल कीवर्ड्स आपको यहाँ डालने हैं। तो जैसे अब ये व्लॉग का मैंने आपको दिखाने के लिए बनाया था, तो जैसे यहाँ पर व्लॉग हो गया, आजकल my first vlog बहुत चल रहा है तो my first vlog, ठीक है, ओनली व्लॉग भी आप डाल सकते हैं, ठीक है, या व्लॉग कैसे बनाएं। तो इस तरीके के जो भी आपको लगता है कि सर्चेबल कीवर्ड्स हैं आपको वो सब अपने यहाँ कीवर्ड्स वाले ऑप्शन में डालना है। तो इससे आपके चैनल को सर्च में आने में बहुत जल्दी मदद मिलेगी, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो सेव का ऑप्शन है, आप सेव पे क्लिक कर देंगे तो आपके जो कीवर्ड है वो यहाँ पर सेव हो जाएंगे। वापस हम यहाँ सेटिंग्स पे आएंगे, उसके बाद फिर चैनल पे आएंगे और देखो एडवांस सेटिंग्स पे इस बार हमें आना है। अब देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑडियंस, इसमें अभी हमें फिलहाल कुछ नहीं करना, हमें आना है नीचे। अब देखिए यहाँ पर लिखा है do you want to set your channel as made for kids. अगर आपका कंटेंट ऐसा है कि आप वो सिर्फ बच्चों के लिए बनाते हैं तो आपको जो पहला ऑप्शन है yes set this channel as made for kids, आपको ये सेलेक्ट करना है। तो इससे क्या होगा, अब आपका कंटेंट है वो सिर्फ पार्टिकुलरली बच्चों के लिए, तो YouTube उस कंटेंट को ज़्यादातर बच्चों के लिए ही रिकमेंडेड करेगा, ठीक है, क्योंकि अगर बच्चों का कंटेंट है तो हो सकता है बड़े ना देखें, तो इससे आपके चैनल की वीडियो को रैंक होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। अब आपका चैनल जो है वो बच्चों के लिए नहीं है, यानी सभी के लिए है। अब वो बच्चे भी देख सकते हैं, बड़े भी देख सकते हैं। तो आपको जो है ये दूसरा वाला ऑप्शन है no set this channel as not made for kids, आपको ये सेलेक्ट करना है। मान लीजिए आपकी टैग की वीडियो है, आपकी कुकिंग की वीडियो है, या फिर आपका व्लॉगिंग चैनल है, तो आपको ये दूसरा वाला ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है। इससे क्या है, YouTube आपके चैनल की जो वीडियो को वो सही ऑडियंस के सामने लाएगा, जिससे आपके चैनल को, आपके चैनल की वीडियो को रैंक होने में जल्दी मदद मिलेगी, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ये सेव का ऑप्शन आ गया, आप सेव पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद देखो एडवांस सेटिंग्स भी हमने यहाँ पे कर ली। अब इसमें मेन चीज़ है फीचर एलिजिबिलिटी। तो फीचर एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन पे हम आएंगे। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। एक है स्टैंडर्ड फीचर जो इनेबल है, एक है इंटरमीडिएट फीचर जो एलिजिबल है, एक है एडवांस फीचर, ये भी एलिजिबल है, ठीक है। अब देखो स्टैंडर्ड फीचर में क्या है, आप अपने चैनल पे वीडियो अपलोड कर सकते हैं, प्लेलिस्ट बना सकते हैं, किसी के साथ आप कोलैबोरेट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दूसरा ऑप्शन जो है इंटरमीडिएट फीचर, अभी ये एलिजिबल है, ये इनेबल नहीं है। अभी आप अपने चैनल पे 15 मिनट से कम की वीडियो ही अपलोड कर सकते हैं। आप अपने चैनल की वीडियो पे कस्टम थंबनेल, यानी कि जो आप खुद से थंबनेल बनाते हैं वो थंबनेल नहीं लगा सकते, और अपने चैनल पे आप लाइव स्ट्रीमिंग भी नहीं कर सकते।
तो ये सब हमें अपने चैनल पे लेने के लिए, इन फीचर को हमें अपने चैनल पे एक्टिव करने के लिए हमें अपने चैनल को वेरीफाई करना होता है। तो वेरीफाई करने के लिए हमें एक फ़ोन नंबर की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए हम यहाँ वेरीफाई फ़ोन नंबर वाला ऑप्शन है, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पे ये ऑप्शन आ गया है, ठीक है, ये हमारी कंट्री उसने ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर ली है। यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ गया है what is your phone number, यानी हमें अपना वो फ़ोन नंबर डालना है जिससे हमें अपना चैनल वेरीफाई करना है, ठीक है। आप अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे डालेंगे। मान लीजिए अभी मैं यहाँ पे अपना एक नंबर डाल देता हूँ, ठीक है। अब देखो अगर मैं यहाँ पर गेट कोड पे क्लिक कर दूंगा तो मेरा जो वेरिफिकेशन कोड है वो मैसेज के थ्रू जाएगा, और यहाँ पे मैं गेट कोड पे क्लिक करता हूँ। अब कोड डालने के बाद देखो जैसे मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करूँगा तो हमारा जो चैनल है अब वो वेरीफाई हो गया है। देखो यहाँ पर ऑप्शन आ गया फ़ोन नंबर वेरीफाइड। अब हम देखो उस वाले पेज पे आते हैं, तो देखो अभी यहाँ पर जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा था एलिजिबल, अब यहाँ पे ऑप्शन आ गया वेरीफाई फ़ोन नंबर। अब हम अपने चैनल पे 15 मिनट से लंबी वीडियो भी डाल सकते हैं, कस्टम थंबनेल भी लगा सकते हैं और लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं। अब देखो तीसरा ऑप्शन है यहाँ पे एडवांस फीचर। एडवांस फीचर में आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं, इससे क्या है, देखो आप अपने चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, ज़्यादा वीडियो डाल सकते हैं, ठीक है, आप जो है शॉर्ट्स भी ज़्यादा बना सकते हैं, यानी आपको यहाँ पर बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। अब इन फीचर को अपने चैनल पे अप्लाई करने के लिए, इनेबल करने के लिए आपको क्या करना है, आप यहाँ पर वीडियो वेरिफिकेशन कर सकते हैं, अपनी कोई आईडी आप दे सकते हैं। नहीं तो अगर आप ये सब कुछ नहीं करते हैं, जैसे आपके चैनल पे हिस्ट्री बनना शुरू हो जाएगी तो ये अपने आप ही वहाँ पर लागू हो जाएगा, ठीक है। अगर आप जल्दी से करना चाहते हैं तो आप वीडियो वेरिफिकेशन कर लो, या फिर अपनी आईडी आप दे करके अपनी जो है वेरिफिकेशन करा करके आप यहाँ पर इन वाले फीचर को इनेबल करा सकते हैं। अगर आपको इंस्टेंट करना है तो एक्सेस फीचर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखो ये ऑप्शन आ गया है use video verification, use your valid ID और आपका बिल्ड चैनल हिस्ट्री। तो जो भी आप ऑप्शन सेलेक्ट करना चाह रहे हैं वो करके आप डायरेक्ट कर सकते हैं। अभी मैंने आपका यहाँ पे दिखाया कि ये चीज़ें इनेबल हो गई हैं, तो अभी हम इसे यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। अभी देखो यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है अपलोड डिफॉल्ट्स, तो हम अपलोड डिफॉल्ट्स पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखो और ऑप्शन आ गया बेसिक इन्फो और एडवांस सेटिंग्स। पहले हम बेसिक इन्फो के बारे में समझ लेते हैं। तो यहाँ पे है टाइटल, उसके नीचे है डिस्क्रिप्शन। अब देखो पहले टाइटल में क्या है, आप यहाँ पे जो भी टाइटल डालेंगे और नीचे है ऑप्शन डिस्क्रिप्शन। अब डिस्क्रिप्शन में जो भी डालेंगे और उसे आप यहाँ पर सेव कर देंगे तो इससे क्या होगा, जब भी आप अपनी नई वीडियो अपलोड करेंगे तो ये टाइटल और डिस्क्रिप्शन ऑटोमेटिकली आपकी वीडियो में वहाँ पर दिखाई देना शुरू हो जाएगा। लेकिन हमें अपनी हर वीडियो में डिस्क्रिप्शन और टाइटल जो है मोस्टली अलग-अलग ही डालना पड़ता है। टाइटल तो हमें अलग डालना ही पड़ता है, डिस्क्रिप्शन हो सकता है सेम हो, लेकिन डिस्क्रिप्शन में भी हमें कुछ ना कुछ चेंज करना पड़ता है। इसमें आप कुछ अपनी खास चीज़ें यहाँ पर डाल सकते हैं, जैसे कि आप डिस्क्लेमर वगैरह लिख सकते हैं, या फिर आपकी कुछ ऐसी वीडियो है जो आप अपनी हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप दिखाना चाहते हैं तो आप उनके लिंक यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो खास चीज़ें जो आपको हर वीडियो में दिखानी है आप उन्हें यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद आप सेव पे क्लिक कर देंगे तो जब आप कभी भी अपनी अगली वीडियो को अपलोड करेंगे तो वो चीज़ें ऑटोमेटिकली आपके डिस्क्रिप्शन में आ जाएगी, आपको हर बार वहाँ पे डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, उसके बाद हम थोड़ा नीचे आते हैं। अब यहाँ पर ऑप्शन है विजिबिलिटी। ठीक है, अब विजिबिलिटी का क्या मतलब है, पहले मैं एक बार ड्रॉप डाउन पे आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे तीन ऑप्शन है, पब्लिक, प्राइवेट और अनलिस्टेड। इसका मतलब है अगर जब आप अपनी वीडियो को अपने चैनल पे अपलोड करेंगे, अगर आप पब्लिक वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो इससे क्या होगा, डायरेक्ट आपकी वीडियो जो है आपके चैनल पे पब्लिक हो जाएगी, यानी कोई भी उसे तुरंत देख सकता है। आप प्राइवेट करेंगे और अपनी वीडियो को चैनल पे अपलोड करेंगे तो इससे आपकी वीडियो को सिर्फ आप देख पाएंगे, आपके अलावा कोई नहीं देख पाएगा। तीसरा ऑप्शन है अनलिस्टेड। आप अनलिस्टेड को सिलेक्ट करेंगे और अपनी वीडियो को अपलोड करेंगे तो इससे क्या होगा, आपकी वीडियो को कोई भी नहीं देख पाएगा, आप देख सकते हैं, या फिर आपने इस वीडियो का जो लिंक किसी को अगर शेयर करा है तो वो व्यक्ति ही उस वीडियो को देख सकता है। जब भी आप अपनी वीडियो YouTube channel पे अपलोड करें तो पहले उसे अनलिस्टेड ही करें, डायरेक्ट आप उसे पब्लिक ना करें। तो यहाँ पर आप अनलिस्टेड को सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है टैग्स का। टैग्स में जैसे कि अभी मैंने आपको कीवर्ड्स बताए थे, आपकी वीडियो किस बारे में है उससे रिलेटेड आपको यहाँ सर्चेबल कीवर्ड्स डालने हैं। ठीक है, अब कीवर्ड डालने से जो है आपकी वीडियो को रैंक होने में मदद मिलती है। ठीक है, लेकिन आपकी हर वीडियो अलग-अलग टॉपिक पे होगी तो उसमें कीवर्ड्स भी अलग-अलग होंगे। ठीक है, तो हमें यहाँ पर अभी कीवर्ड डिफ़ॉल्ट में डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप यहाँ पर डिफ़ॉल्ट में कीवर्ड डाल देंगे तो जब भी आप अपनी वीडियो को अपलोड करेंगे तो जितने भी कीवर्ड आपने यहाँ पे डाले हैं वो ऑटोमेटिकली आपकी उस वीडियो के टैग्स वाले ऑप्शन में दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर भी हमें ये डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये नहीं पता कि आप सर्चेबल कीवर्ड्स कैसे ढूंढ सकते हैं तो इसके ऊपर भी मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहां से आप उस वीडियो को देख करके अपने चैनल के लिए, अपने वीडियो के लिए सर्चेबल कीवर्ड्स ढूंढ सकते हैं, टैग्स ढूंढ सकते हैं। ठीक है, सब कुछ करने के बाद अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ऑप्शन है एडवांस सेटिंग्स। अब हमें एडवांस सेटिंग्स पे आना है। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है लाइसेंस। अभी यहाँ पे है स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस। ठीक है, एक बार मैं ड्रॉप डाउन पे आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। उसके नीचे ऑप्शन आ गया क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन। इसका मतलब क्या है, अब आपने देखो आपका खुद का कंटेंट आप अपने चैनल पे बना रहे हैं तो आपको हमेशा स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस को ही सिलेक्ट करना है। अगर आप क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो इससे क्या होगा, आपने क्रिएटिव कॉमन्स वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपनी वीडियो को अपने चैनल पे पब्लिश कर दी तो कोई भी व्यक्ति आपकी इस वीडियो को बेझिझक इस्तेमाल कर सकता है। आप उसे कोई भी कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं दे सकते, यानी आपकी वीडियो से कोई भी अर्निंग कर सकता है। आपका खुद का कंटेंट है तो आप जो है स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस को ही सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो ये पहले से ही स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस यहाँ पे सेलेक्ट हुआ हुआ है, हम इसे ही रहने देंगे। अब उसके बाद आती है मेन चीज जो यहाँ पर ऑप्शन है कैटेगरी। कैटेगरी में हम एक बार क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमारे सामने बहुत सारी कैटेगरी ओपन हो जाएंगी। अब कैटेगरी का क्या मतलब है, यानी हमारा चैनल किस कैटेगरी का है। हम जो अपनी वीडियो बनाते हैं चैनल पे वो किस कैटेगरी की बनाते हैं, कॉमेडी की बनाते हैं, एजुकेशन की बनाते हैं, गेमिंग की बनाते हैं, म्यूजिक की बनाते हैं या फिर टेक की बनाते हैं। अब आपका चैनल जिस कैटेगरी का है आपको वो कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। तो अभी मैंने यहाँ पे जो चैनल बनाया था वो व्लॉग का बनाया था, तो यहाँ पर मैं पीपल्स एंड व्लॉग्स वाला ऑप्शन है, मैं इसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद यहाँ ऑप्शन आता है language and caption certification, video language. अब देखो ये भी आपको सेलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपकी जो वीडियो है आप इंडिया से बना रहे हैं तो मोस्टली आपकी वीडियो हिंदी में ही होगी। ठीक है, तो आपको अपनी वीडियो की जो लैंग्वेज है वो हिंदी सेलेक्ट करनी है। अगर, अगर आप अपनी वीडियो की लैंग्वेज को सेलेक्ट नहीं करेंगे तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, यूट्यूब के एल्गोरिदम को पता ही नहीं चलेगा कि आपकी वीडियो किस ऑडियंस को दिखानी है। हो सकता है वो आपकी वीडियो को इंग्लिश ऑडियंस के सामने भेज दे, फ्रेंच ऑडियंस के सामने भेज दे, तो वो लोग आपकी वीडियो को देखेंगे नहीं। तो हमें अपनी वीडियो की लैंग्वेज को सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम हिंदी सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, ये ऑप्शन आ गया हिंदी, हम हिंदी पे यहाँ क्लिक कर देते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है कैप्शन सर्टिफिकेट। ठीक है, इसे आप चाहे सेलेक्ट करें या ना करें उससे कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, अब नीचे ऑप्शन आता है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज। अब टाइटल या डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज का मतलब है कि आप जो अपनी वीडियो का टाइटल डालते हैं या डालेंगे वो किस लैंग्वेज में डालेंगे। तो मोस्टली देखो टाइटल जो डाला जाता है वो इंग्लिश में ही डाला जाता है, तो हम यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे इंग्लिश। ठीक है, ये ऑप्शन आ गया इंग्लिश इंडिया, तो हम इंग्लिश इंडिया को सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि अक्सर जो हम अपनी वीडियो का टाइटल डालेंगे वो इंग्लिश में डालेंगे, लेकिन इंडियन इंग्लिश के अनुसार ही डालते हैं, यानी जिस तरीके इंग्लिश हम बोलते हैं उसी अनुसार। ठीक है, अब उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है कमेंट्स। यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है all comments, hold patiently important comments for review, hold all comments for review और डिसेबल कमेंट्स। इसका मतलब ये है कि आपकी वीडियो पे अभी क्या है, जैसे ये अलाउ ऑल कमेंट्स है, आपने अपनी वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करी, किसी ने भी आपकी वीडियो देखी तो वो आपकी वीडियो पे कमेंट कर सकता है। ठीक है, तो इसमें वो है वो डायरेक्ट आपकी वीडियो के नीचे वहां पर कमेंट बॉक्स में जो है शो होना शुरू हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो पे जो कमेंट है पहले आप उसे रिव्यू करें, तो उसके लिए पहले आप यहाँ hold all comments for review यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो इससे क्या होगा, जब भी कोई व्यक्ति आपकी वीडियो पे कमेंट्स करेगा तो वो डायरेक्ट पब्लिश नहीं होगा, पहले आप उसे रिव्यू करेंगे, उसके बाद आप उसे अथॉरिटी देंगे, यानी एक तरीके से पब्लिश करने की अनुमति देंगे, तब वो आपकी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दिखाई देगा। अब देखिए तीसरा ऑप्शन है डिसेबल कमेंट्स। आप डिसेबल कमेंट्स को सेलेक्ट करके यहाँ सेव कर देंगे तो इससे क्या होगा, आपकी वीडियो पे जो कमेंट्स हैं वो टर्न ऑफ हो जाएंगे, यानी कोई भी आपकी वीडियो पे कमेंट्स नहीं कर पाएगा। अब देखिए नीचे ऑप्शन आ रहा है show how many viewers like this video. अब ये वाला ऑप्शन अभी यहाँ पे चेक हुआ हुआ है। अब आपकी वीडियो को कोई देखता है, उसे लाइक करता है, कितने लोगों ने लाइक करा है तो वो वहां पर दिखाई देगा, यानी आपकी वीडियो पे कितने लाइक मिले हैं वो वहां पर दिखाई देंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो पे लाइक भी ना दिखाई दे तो आप इसे अनचेक कर देंगे, सेव पे क्लिक कर देंगे तो आपकी वीडियो पे जो लाइक है वो दिखाई नहीं देंगे। ठीक है, अब सारी सेटिंग्स आपने ये वाली यहाँ से कर ली, उसके बाद आप यहाँ सेव पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब हमारे चैनल पे यहाँ पे सभी सेटिंग्स हो चुकी हैं। अब आपको अपने चैनल पे वीडियो बना करके उसे अपलोड करनी है। तो पहले आपको वीडियो क्रिएट करनी होगी, तो आप अपनी कैटेगरी के अनुसार अपनी वीडियो क्रिएट करेंगे। आपका टेक का है तो टेक के अनुसार आप अपनी वीडियो बनाएंगे, आपकी व्लॉगिंग है तो व्लॉगिंग के अनुसार वीडियो बनाएंगे। अब आपने वीडियो तो शूट कर ली, वीडियो शूट करने के बाद हमें अपनी वीडियो को एडिट करना पड़ता है। अब एडिट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी। तो काइन मास्टर बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है जिससे आप बहुत ही आसानी से अपनी वीडियो एडिट कर सकते हैं। काइन मास्टर से आप एक प्रोफेशनल वीडियो कैसे एडिट कर सकते हैं, तो इसके लिए भी मैंने एक पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप उस वीडियो को देख करके काइन मास्टर से अपनी वीडियो को अच्छे तरीके से एडिट करना सीख जाएंगे। अब आपने अपनी वीडियो एडिट भी कर ली, वीडियो आपने तैयार कर ली। अब आपको क्या करना है, अपनी वीडियो को अपलोड करना है। तो पहले मैं ये सारे यहाँ से पेज बंद कर देता हूँ। अब मैं आपको शुरू से दिखाता हूँ। अब आपकी वीडियो यहाँ पर तैयार है, अब आपको अपनी वीडियो अपलोड करनी है। तो अपलोड करने के लिए हमें क्या करना होता है, हम यहाँ पर ये अपने चैनल के लोगो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ ऑप्शन है यूट्यूब स्टूडियो का, हम यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब हमें अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करनी है, तो वीडियो अपलोड करने के लिए आपके सामने यहाँ पे ये अपलोड वीडियो का ऑप्शन है, एक यहाँ पर ऑप्शन है और एक यहाँ क्रिएट वाला ऑप्शन है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन तीन ऑप्शन है, यहाँ से आप अपनी वीडियो अपलोड कर सकते हैं। तो अपलोड करने के लिए अभी मैं पहले यहाँ अपलोड वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ सेलेक्ट फाइल्स का ऑप्शन आएगा और अपनी वह वीडियो मैं ले लेता हूँ जो मुझे यहाँ पे अपलोड करनी है। तो अभी मैं दिखाने के लिए ये वाली वीडियो यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब हमारी जो वीडियो है वो यहाँ पर अपलोड होना शुरू हो गई है। अब देखो हमारी वीडियो है यहाँ पे ये अपलोड हो रही है। जब तक हमारी वीडियो अपलोड हो रही है तो हमें अपने वीडियो में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर अप्लाई करनी है, देनी है, जिससे हमारी वीडियो रैंक करे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें अपने चैनल का यहाँ पे टाइटल देना होता है। तो जो भी आपकी वीडियो है, तो आपकी वीडियो जिस बारे में है उस तरीके का आपको यहाँ पर सर्चेबल टाइटल देना है, सर्चेबल कीवर्ड्स आपको देने हैं, ठीक है। अब सर्चेबल कीवर्ड्स आप कैसे ढूंढ सकते हैं उसके लिए मैंने आपको पहले ही बताया, उसके लिए मैंने पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है जिसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के देख सकते हैं। तो मान लीजिए अभी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ my first vlog, उसके बाद दूसरा कीवर्ड भी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ व्लॉग। अभी मैं आपको सिर्फ यहाँ पर सिखाने के लिए यहाँ पर ये कीवर्ड डाल रहा हूँ। जब आप अपनी वीडियो के कीवर्ड्स डालें यानी टाइटल डालें तो वो सर्चेबल कीवर्ड डालें, ठीक है। तो उसके अगर आप सर्चेबल कीवर्ड्स अपने टाइटल में डालते हैं तो आपके चैनल की वीडियो को रैंक होने में बहुत जल्दी मदद मिलती है। अब उसके बाद नीचे ऑप्शन है यहाँ डिस्क्रिप्शन का, तो डिस्क्रिप्शन में आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने पहले से लिखी हुई है, मैं अपने चैनल पे जो दूसरे चैनल पे मैं डालता हूँ तो एक बार मैं आपको यहाँ पे पेस्ट करके दिखा देता हूँ।
ठीक है, देखो ये पे आ गया। अब आपको डिस्क्रिप्शन में क्या-क्या करना होता है। सबसे पहले जो आपने अपने वीडियो का टाइटल दिया है उस टाइटल को कॉपी करके आप यहाँ पर पेस्ट कर दें। ठीक है, यहाँ से कॉपी करा और यहाँ पर पेस्ट कर दें। इससे आपके चैनल की वीडियो को रैंक होने में और मदद मिलती है। ठीक है, अब आप अपनी वीडियो के बारे में बता सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। अब आप अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपनी वीडियो से रिलेटेड सर्चेबल कीवर्ड्स डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे डाले हुए हैं क्वेरी Solved करके। ठीक है, इस तरीके से आप अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 10, 5, 15 तक आप जो है यहाँ पर सर्चेबल कीवर्ड डाल सकते हैं। इससे भी आपकी वीडियो को रैंक होने में और मदद मिलेगी। अब दूसरा क्या है, आप अपनी डिस्क्रिप्शन में दूसरी वीडियो का लिंक देख सकते हैं, जिससे कि व्यक्ति आपकी दूसरी वीडियो को भी डायरेक्ट वो डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि अपलोड डिफॉल्ट में ऑप्शन आ रहा था डिस्क्रिप्शन का। अगर आप चाहते हैं कि कोई ऐसी वीडियो है आपकी जो हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप दूसरे लोगों को दिखाना चाहते हैं, उसका लिंक देना चाहते हैं, तो आप अपलोड डिफॉल्ट में जाकर के दे सकते हैं। नहीं तो हर वीडियो में आप इस तरीके से यहाँ पर आकर के अपने वीडियो के लिंक पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जो है आप अपने सोशल मीडिया के लिंक भी दे सकते हैं। सोशल मीडिया लिंक भी आप अपलोड डिफॉल्ट में जा करके डिस्क्रिप्शन वाले ऑप्शन में आप पेस्ट कर सकते हैं, दे सकते हैं, जिससे क्या होगा, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके सोशल मीडिया के जो लिंक है वो ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। ठीक है, उसके बाद आप जो है कुछ हैशटैग डाल सकते हैं, जो आपकी वीडियो से रिलेटेड हैशटैग है आप उन्हें यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद जो है आप जो भी कुछ अपनी तरफ से अपने व्यूवर्स को कहना चाहते हैं वो आप कह सकते हैं। ठीक है, डिस्क्लेम वगैरह आपको लिखना है तो वो सब आप अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं। उसके बाद हम थोड़ा नीचे आएंगे। अब नीचे यहाँ पर ऑप्शन आ गया है अपलोड थंबनेल। ठीक है, अब हमें अपनी वीडियो पे थंबनेल लगाना है। अब हमने अपने चैनल को वेरीफाई कर लिया है तो हम अपने चैनल पे कस्टम थंबनेल लगा सकते हैं। ठीक है, कस्टम थंबनेल यानी जो हम अपनी वीडियो के अनुसार थंबनेल बनाते हैं। अब आपको थंबनेल बनाना नहीं आता है तो थंबनेल बनाने के लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है जिसे आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। उन सब के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसलिए दे रहा हूं, अगर मैं ये सारी चीज़ें इसी वीडियो में आपको बताता तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती। ठीक है, अब हमें अपना कस्टम थंबनेल लगाने के लिए अपलोड थंबनेल पे क्लिक करेंगे और अपना वह थंबनेल हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे जो हमें थंबनेल लगाना है। मान लीजिए अभी मैं फिलहाल दिखाने के लिए ये वाला थंबनेल यहाँ से ले लेता हूँ और देखो ये थंबनेल यहाँ पर आ गया है। उसके बाद यहाँ पर नीचे ऑप्शन है प्लेलिस्ट। ठीक है, अब आपको किस प्लेलिस्ट में अपनी ये वीडियो रखनी है, आप प्लेलिस्ट में इस वीडियो को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से प्लेलिस्ट को सेलेक्ट करेंगे। अगर नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आपको सेलेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आपको प्लेलिस्ट भी बनानी नहीं आती है तो प्लेलिस्ट कैसे बना सकते हैं उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसे भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपने प्लेलिस्ट बनाई होगी तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्लेलिस्ट आ जाएगी, उसे आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे डन पे क्लिक कर देंगे तो आपकी वीडियो उस प्लेलिस्ट में ऐड हो जाएगी। उसके बाद देखो ये वाला ऑप्शन था जो आपको पहले ही बता चुका हूँ, yes it is made for kids और no it's not made for kids. तो ये ऑटोमेटिकली क्योंकि हमने डिफॉल्ट में सेलेक्ट कर लिया था नो वाला ऑप्शन, तो ये ऑटोमेटिकली है, इसमें हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, उसके बाद यहाँ ऑप्शन है सी मोर का, तो हम सी मोर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम नीचे आएंगे। अब यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है टैग्स का, तो आपको अपनी वीडियो में यहाँ पर अब टैग्स डालने हैं। टैग्स क्या है, जो सर्चेबल कीवर्ड्स हैं आपकी वीडियो के रिलेटेड, वो आपको डालने हैं। वो भी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि आप सर्चेबल कीवर्ड्स कैसे तलाश कर सकते हैं, कैसे ढूंढ सकते हैं, उसके लिए भी मैंने पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप उस वीडियो को देख करके अपनी वीडियो के लिए, अपने चैनल के लिए सर्चेबल कीवर्ड्स ढूंढ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आता है लैंग्वेज एंड कैप्शन, ये सब हमने डिफ़ॉल्ट में पहले से सेलेक्ट कर लिया था, तो हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो यहाँ पर नीचे ऑप्शन है रिकॉर्डिंग डेट एंड लोकेशन, ठीक है, अब ये नन है। अगर आपको अपनी रिकॉर्डिंग की डेट यहाँ पे डालनी है तो आप डाल सकते हो, नहीं डालते हैं तो उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पे है वीडियो लोकेशन, वीडियो लोकेशन आप यहाँ पे देना चाहते हो तो दे लो, नहीं देना चाहते मत दीजिए, इससे भी कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, लाइसेंस जो हमने already standard YouTube licence select किया था, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है कैटेगरी का। कैटेगरी क्योंकि हमने ऑलरेडी अपने डिफ़ॉल्ट में वहाँ सेलेक्ट कर ली थी, तो ये अपने आप ही यहाँ पे पीपल्स एंड ब्लॉग का ऑप्शन आ चुका है। कमेंट्स वगैरह के बारे में भी मैं आपको बता चुका हूँ। अब ये सारी यहाँ से प्रोसेसिंग हो गई है। उसके बाद हम यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या है, ऐड सबटाइटल। अगर आपकी वीडियो में आपको सबटाइटल देना है तो वो आप दे सकते हैं, इसमें आपको अभी बिगिनर में है तो आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद है यहाँ पे option add and in screen. जैसे कि आपने देखा होगा बहुत से यूट्यूबर की वीडियो के लास्ट में कुछ दूसरी वीडियो के लिंक वहाँ पे दिखाई देते हैं, तो वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अब आपको ये भी ऐड करना नहीं आता है तो इसके ऊपर भी मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है, इसे भी आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पे ऐड कार्ड्स। जैसे कि आपने देखा होगा यूट्यूबर्स बोलते हैं कि आप आई बटन पे जाके वीडियो को देख सकते हैं, तो ये वो आई बटन होता है। तो इस आई बटन को भी आप कैसे ऐड कर सकते हैं, इसके लिए भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे वहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो ये ऑप्शन आ गया है, ठीक है, यहाँ पे ये दिखा रहा है कॉपीराइट, ठीक है। अभी यहाँ दिखा दिया इसने नो इशू फाउंड। अगर मान लीजिए आपकी वीडियो पे कोई कॉपीराइट क्लेम होगा तो वो यहाँ पर आपको शो कर देगा, ठीक है। अब आपकी वीडियो बिल्कुल सही है, आपका खुद का कंटेंट है, कोई परेशानी नहीं आई है। अब यहाँ पर आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। उसके बाद देखो अभी मैंने आपको शुरुआत में बताए थे तीन ऑप्शन थे वहाँ पे, प्राइवेट, अनलिस्टेड, पब्लिक। अब इसमें यहाँ एक ऑप्शन और आ गया शेड्यूल, ठीक है। प्राइवेट, अनलिस्टेड और पब्लिक के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि अगर आप अपनी वीडियो को अपलोड इन तीनों में करते हैं तो क्या आपकी वीडियो पे होता है। अब चौथा ऑप्शन है शेड्यूल। अब आपको लगता है कि ये वीडियो आपको अभी पब्लिश नहीं करनी है, कोई खास समय पे करनी है, रात में करनी है, कल करनी है, परसों करनी है, तो आप वो डेट को, टाइम को यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप शेड्यूल पे क्लिक करेंगे।
और अपनी वो डेट आप सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, मान लीजिए अभी यहाँ पे तीस लिखा है, मुझे इकतीस करनी है तो मैं इकतीस सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे टाइम का ऑप्शन है, यहाँ पे टाइम हम सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे सीधा हम शेड्यूल पे क्लिक कर देंगे तो ये वीडियो ऑटोमेटिकली जो हमने डेट और टाइम सेलेक्ट करा है वो ऑटोमेटिकली उसी टाइम पर पब्लिश हो जाएगी, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, अब आपको ये सीधा पब्लिश करनी है तो पब्लिश करने के लिए आप यहाँ पब्लिक पे क्लिक कर देंगे और पब्लिश कर देंगे तो ये वीडियो डायरेक्ट पब्लिश हो जाएगी। ठीक है, प्राइवेट रखनी है तो प्राइवेट आप कर लें। कई बार क्या होता है, हमारी वीडियो जल्दबाजी में बनी, हमारी वीडियो में कुछ कमी रह गई, हमने अपलोड कर दी, अपलोड करने के बाद हमें कुछ पता चला हमारी वीडियो में कुछ कमी है। ऐसे में बहुत से लोग हमारी वीडियो को देख भी चुके होंगे, तो इससे क्या है, हमारे व्यूअर्स से गलत इफेक्ट जाता है, क्योंकि हम अपनी वीडियो को बाद में एडिट करेंगे। अब आपको क्या करना है, पहले अनलिस्टेड को ही सेलेक्ट करना है और इसे यहाँ पे सेव कर देना है। अब इससे आपको दो फायदे हैं। पहला फायदा तो ये कि YouTube के एल्गोरिदम को आपकी वीडियो के बारे में समझने में मदद मिलेगी कि आपकी वीडियो किस कैटेगरी की है, किस चीज़ की है, ताकि वो सही ऑडियंस को आपकी वीडियो को पहुंचाए। दूसरा, जैसा कि मैंने अभी बताया कि अगर आपकी वीडियो में आपसे कोई गलती रह गई है तो आपके पास टाइम रहता है, तो आप जो है अनलिस्टेड रहते वक्त अपनी उस वीडियो को एडिट कर सकते हैं। अब आपने वीडियो तो अपलोड कर दी है, तो आप उसे कैसे एडिट कर सकते हैं, तो इसके लिए भी मैंने एक प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे वहां से देख सकते हैं। अब आपको अपनी वीडियो ये अनलिस्टेड करके मान लीजिए यहाँ पर सेव करनी है, तो यहाँ पर आप सेव पे क्लिक कर देंगे। अब आपकी वीडियो यहाँ पर अनलिस्टेड हो गई है, आपके चैनल पे अपलोड हो गई है, लेकिन इसे आपके अलावा कोई नहीं देख सकता जब तक आप अपनी इस वीडियो का लिंक किसी दूसरे को शेयर नहीं करेंगे। ठीक है, अब आप इसे आधे घंटे, एक घंटे, दो घंटे तक अनलिस्टेड ही रहने दें, उसके बाद आप अपनी वीडियो को पब्लिश करें। अब पब्लिश करने के लिए क्या करना है, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है कंटेंट वाला। ठीक है, कंटेंट वाले ऑप्शन पे आने के बाद हमारी जो वीडियो है वो यहाँ पर आ जाएगी। अब देखो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है अनलिस्टेड का, तो ये वीडियो पब्लिक करनी है तो पब्लिक करने के लिए आप क्या करेंगे, अनलिस्टेड के सामने देखो ये ड्रॉप डाउन का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पब्लिक को सेलेक्ट करके यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक कर देंगे, तो हमारी जो वीडियो है ये अब पब्लिश हो जाएगी, हमारे चैनल पे कोई भी इस वीडियो को देख सकता है। ठीक है, अभी मैं आपको सिर्फ ये दिखाने के लिए बता रहा था, तो मुझे पब्लिश नहीं करनी है, मैं इसे प्राइवेट करके सेव कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप अपने YouTube channel को बना सकते हैं, अपने चैनल पे वीडियो अपलोड कर सकते हैं, अपने चैनल की सारी सेटिंग्स आप कर सकते हैं।
कर सकें। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अभी तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।